Welcome back guys, आप सबका स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel fantasy Doordarshan official के ऊपर। डिटेल में कवर करेंगे cricket सेक्शन का बहुत ही शानदार मुकाबला जो कि India senior women T twenty league का रहेगा, जिसमें आपको कर्नाटका वोमेन दिल्ली वोमेन के साथ में खेलती नजर आएगी। ये मुकाबला आपके लिए जैकपॉट रहेगा। आईपीएल के सभी लॉस को कवर कर लीजिएगा मेरी इस वीडियो के साथ में, क्योंकि ये मुकाबला टोटली वन साइडेड खेला जा सकता है। तो आपको इस वीडियो में क्या-क्या जानकारी मिलेगी उसके बारे में पहले से क्लियर कर देता हूं। बात करेंगे बैटिंग ऑर्डर के बारे में, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर अगर आपके पास आ जाता है तो 50% आपकी विनिंग पहले से हो जाती है। इसके बाद बताऊंगा आपको पिच रिपोर्ट के बारे में, एनालाइज करेंगे दोनों टीमों के प्लेयर्स का ओवरऑल रिकॉर्ड और जानेंगे भाई आज के मुकाबला में कौन सी वो टीम रहेगी जिसके एक्सपेक्टेशन ज़्यादा चांस रहेंगे विन करने के। तो डिटेल में जानकारी के लिए आपको जुड़े रहना है मेरी इस वीडियो के साथ में, और आपको क्लियर करूँगा कि भाई अगर आपने मुझे टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पर मेरे साथ में जुड़ जाना आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि वहीं पर मैं दूंगा इस मैच का फाइनल अपडेट, फाइनल रिपोर्ट और फाइनल टीम। तो टेलीग्राम पर जुड़ जाना बेहद आसान है। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप लिंक के द्वारा ज्वाइन कर पाएंगे। अगर लिंक वर्क नहीं करता तो आपको डायरेक्ट सर्च कर लेना है, मेरे चैनल का नाम जाने की आपको लिख देना है FANTASY DOORDARSHAN ऑफिशियल। तो ये दूसरा शानदार तरीका रहेगा मेरे साथ में टेलीग्राम के ऊपर जुड़ जाने का। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को जो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बात करें भाई दोनों टीमों की ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में, तो लाइट ग्रुप सी की दोनों टीमें आ जाती हैं, जिसमें दिल्ली दिल्ली का नंबर दो का स्थान है भाई। अब तक चार मुकाबला खेला है, दो विन की हैं, दो मुकाबला इस टीम ने लॉस्ट किया है। परफॉर्मेंस की बात करें तो दिल्ली के पास बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ जाता है, जिसमें आपको प्रिया पुनिया जैसी बड़ी प्लेयर टॉप ऑर्डर में खेलती मिल जाएंगी। वहीं बात करें कर्नाटका वोमेन का बारे में तो ये टीम ठीक ठाक सी टीम आ जाती है, चार मुकाबला खेला है और मात्र एक विनिंग की है, तीन मुकाबला लॉस्ट करने के बाद कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा लो कॉन्फिडेंस के साथ खेलती जरूर नजर आएगी। तो जो भाई आज जीएल खेलना चाहते हैं तो मैं बोलूँगा भाई आपको टॉस का वेट ना करते हुए पहले से ज़्यादा विनिंग टीमें दिल्ली के पक्ष में क्रिएट कर लेनी है। और बात करें अगर पिच के बारे में तो भाई पिच के ऊपर डिफेंड करना थोड़ा सा इजी हो जाता है। अगर दिल्ली की टीम विन कर जाती है डेफिनेटली मुझे लगता है डिफेंड करने मैदान के ऊपर आएगी, और दिल्ली की टीम अगर पहले बल्लेबाजी करने आती है तो इसके जो विनिंग चांस हैं वो और भी आपको बढ़ते नजर आएंगे। आपको बता दूं पहली इनिंग में जहां पर एक सौ पचास के आसपास का स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा और दूसरी इनिंग में चेज़ करना टफ रहता है और 125 के आसपास का आप सेकंड इनिंग में यानी कि चेज़ करने वाली टीम का एक्सपेक्टेशन स्कोर देख सकते हैं कि 125 के आसपास का रहने वाला है। अगर वहीं दिल्ली चेज़ करने आती है तो मुझे लगता है डिफेंड करने वाली टीम जो रहेगी कर्नाटका, ये 125 के आसपास का स्कोर कर पाएगी और ज़्यादा विनिंग चांस दिल्ली के हो सकते हैं, तो मुझे लगता है 19 ओवर तक ईजिली डिफेंड कर पाएगी दिल्ली वुमेन की टीम। यानी कि दोनों तरफ से जो हाई चांस रहेंगे विन करने के वो टीम दिल्ली के रहेंगे। तो अभी डिटेल में बात करते हैं बैटिंग ऑर्डर के साथ। तो भाई बैटिंग ऑर्डर पर नज़र डालें तो जहां पर आपको लक्ष्मी यादव एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहेगी विकेट कीपर सेक्शन में से, क्योंकि भाई बात करें जहां पर बाटनी का बारे में तो बाटनी थोड़ा सा लेट खेलने आती है, बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से नंबर आठ पे खेलने आती है और लास्ट में नाटो ट्रैकर चार रन किया था। भाई अगर इनकी बल्लेबाजी आ भी जाती है तो मात्र एक या दो ओवर रहेंगे इनके पास खेलने के लिए, तो थोड़ी सी हाई रिस्क की पिक हो जाती है और प्रेशर में खेलती आपको नजर आएंगी। बाटनी अगर ऊपर खेलने आती है तो जीएल में एज ए ट्राइबल पिक आप पिक कर लीजिएगा, बट शॉर्ट पिक के तौर पर लगाना चाहते हैं, रिस्क नहीं उठाना चाहते तो लक्ष्मी यादव के साथ जाइएगा। नंबर तीन की बड़ी प्लेयर हैं, लास्ट में दस रन पर आउट जरूर हुई थी बट रन आउट के रूप में अगर लंबा खेलने का मौका मिलता डेफिनेटली थर्टी प्लस स्कोर कर सकती थी। लंबा समय क्रीज पर टिकने की क्षमता रखती हैं और लक्ष्मी यादव को चेज़ करना भी काफ़ी अच्छा लगता है। फिलहाल बात करें बैटिंग ऑर्डर की तो विद्या कृष्णामूर्ति टॉप ऑर्डर की पिक है, नंबर तीन पर खेलने का मौका मिलता है, हमेशा आपको टॉप ऑर्डर में खेलती नजर आएंगी। ओपनर अगर कोई जल्दी आउट हो जाता है तो ऐसे में आपको ये पावर प्ले के चलते भी खेलती मिल जाएंगी। लास्ट में फ्लॉप नजर आई थी, मात्र चौदह रन किया था, बट बड़ी प्लेयर हैं, किसी टाइम भी फॉर्म में नजर आ सकती हैं, तो ज़्यादा टीमों के लिए मिस मत कीजिएगा। प्रिया पुनिया टॉप ऑर्डर की प्लेयर हैं, ओपनर प्लेयर हैं, लगातार फॉर्म में है। पहले मुकाबला में सेवेंटी फोर रन किया था, लास्ट में सिक्सटी फाइव किया था और अपनी पारी में ज़्यादा चौके और छक्के लगाते हैं, जैसा कि लास्ट में देखा सात चौके लगाए थे अपनी टोटल पारी में। अगर लंबा खेलने का मौका मिलता है डेफिनेटली हंड्रेड प्लस भी लगा सकती हैं किसी ना किसी मुकाबला में, और किसी मुकाबला में आपको एक्स्ट्रा में बॉलिंग करती भी नजर आ सकती हैं, क्योंकि ये पहले अच्छी खासी ऑलराउंडर हुआ करती थी हुआ करती थी मतलब इन्हें ऑलराउंडर सेक्शन में रखा जाता था। इसके बाद बात करें डी गनानंदा की तो भाई ये भी आपको टॉप ऑर्डर में ओपनिंग करती नजर आएंगी। दिनेश को लगाना चाहते हैं तो दिनेश के मुकाबला में गनंदा अच्छी पिक रहेगी, आपके लिए सेफ रहेंगी, क्योंकि दिनेश का बैटिंग ऑर्डर लोअर में रहता है और आपको बता दूं कि कम चांस रहेंगे दिनेश की बल्लेबाजी आने के, तो गनंदा आपके लिए सेफ पिक हो जाएगी। मुझे लगता है ईजिली आपको तेईस के आसपास ट्वेंटी प्लस ईजिली आपको करके दे सकती हैं। और अगर आप जीएल के लिए रिस्की टीम बनाते हैं तो उसमें दिनेश को डाल सकते हैं, अगर अच्छा करेंगी तो आपका कहीं ना कहीं रैंक आ सकता है, but head to head SL के लिए गनानंदा को ही लेकर चलेगा। गनानंदा के साथ मैं लास्ट में पिक करूंगा सरावत को। पहले मुकाबला में सीएचएन के खिलाफ छत्तीस रन किया था और लास्ट में शून्य पर आउट हुई थी, जिसके चलते आप देख सकते हैं सिलेक्शन में कोई ज़्यादा गिरावट नहीं आया है, क्योंकि जो गाइस टॉप ऑर्डर की प्लेयर हैं और टॉप ऑर्डर में आप जानते हैं कि पावर प्ले के चलते खेलने आएंगी, पावर प्ले में थोड़ा साइज वगैरह भी टच हो जाता है, ज़्यादा चांस रहते हैं ऐसे में चौका छक्का लग जाने के। इसके अलावा रावल गाइस थोड़ी सी रिस्की पिक हो जाएगी, अगर आप ज़्यादा रिस्की टीम क्रिएट करते हैं उसमें डाल सकते हैं, अगर हेड टू हेड खेलते हैं तो इस प्लेयर को आप अवॉइड कर दीजिएगा और किसी के खेलने के चांसेस नहीं है। अगर कोई प्लेयर इन होती है आउट होती है इन्फॉर्म कर देगा आपका भाई आपको टेलीग्राम के ऊपर। तो भाई ऑलराउंडर में बात करें तो शुभा सतीश बहुत ही बेटर पिक है, आपको गनंदा दिव्या के साथ ओपनिंग करती नजर आएंगी। लास्ट में छत्तीस रन किया था और आपको शुरुआत के दो ओवर करती नजर आएंगी। ट्राइबल पिक बहुत अच्छी है, इसके बिना ज़्यादा टीमें क्रिएट मत कीजिएगा। और बात करें सोनी की, गाइस इको बहुत कम रहती है, ज़्यादातर बल्लेबाज इनके सामने स्ट्रगल करते नजर आते हैं, किसी भी टाइम विकेटें निकाल सकती हैं और जरूरत पड़ने पर अच्छी खासी बल्लेबाजी भी कर लेती हैं। तो सोनी के बाद आपके पास यादव स्काई सेफ पिक रहेगी। इसके अलावा टी सिंह को आप as a tribal pick try कर सकते हैं और निकी प्रसाद बेटर पिक है, अगर ऊपर खेलने आती हैं ज़्यादातर मुकाबलों में इनके चांस हो जाते हैं चलने के और फ्लॉप नजर आ सकती हैं। ये गाइस थोड़ा सा रिस्की पिक रहेगा निकी प्रसाद को लेना, किसी में बहुत अच्छा कर देती हैं, किसी में बहुत बुरा कर देती हैं, तो जो टीम आप हेड टू हेड के लिए बनाएंगे उसमें निकी प्रसाद को आप अवॉइड कर दीजिएगा। तो कोहली ट्राइबल पिक है भाई, अगर इन तीनों में से कोई प्लेयर ड्रॉप होता है तो जो प्लेयर नहीं खेलेगा उसको ड्रॉप करते हुए मैं दिल बहादुर को पिक कर लूंगा, जो मैं पहले क्लियर कर देता हूं। अगर आप दो ऑलराउंडर ट्राई करना चाहते हैं तो मैं बोलूंगा सतीश के साथ आप यादव के साथ जाइएगा। तो गाइज ऐसे में वैसे तो आपको तीन बॉलर ट्राई कर लेने चाहिए, और सॉरी ऑलराउंडर ट्राई कर लेने चाहिए। अगर आप दो ट्राई करना चाहते हैं तो सतीश के साथ आप यादव को पिक कर सकते हैं। अभी बात करते हैं बॉलिंग की, तो भाई बॉलिंग में बात करें तो एक्सपेक्टेशन आप हर एक इनिंग में सात सात विकेटें गिरती नजर आ सकती हैं, मतलब आप आइडिया लगा सकते हैं कि सोलह प्लस विकेटें आपको गिरती नजर आएंगी दोनों इनिंग में। ज़्यादातर विकेटें हैं वो गाइज आपको कर्नाटका की गिरती नजर आएंगी, क्योंकि टॉप ऑर्डर दिल्ली का थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ जाता है। तो जहां पर हम बाइका सतीश हप्पा को गाइस पिक करेंगे, बहुत ही ब्लेंड पिक है। मिश्रा को ट्राई कर सकते हैं, लास्ट में एक विकेट निकाला था। नेगी गाइस बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहेगी आपके लिए, दिल्ली की बहुत ही शानदार प्लेयर है। तो इसके बाद एम पाटिल के साथ जाना सेफ होगा, गैकबाट की थोड़ी सी को ज़्यादा रहती है और बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से पाटिल आपको ऊपर खेलती नजर आएंगी।
तो भाई जे रहेगा मेरा आज का टीम, पुनिया को हम कैप ट्राई करेंगे और इसके अलावा बीसी की बात करें तो वैकस तीस को हम बीसी ट्राई कर लेंगे। ये रहेगा गाइज मेरा फाइनल टीम, एक बार आपको पॉज करके जरूर देख लेना है। और जो टीम गाइज मैं आपको देता हूँ खुद भी वही लगाता हूँ, अगर हारेंगे साथ में जीतेंगे साथ में। मिलते हैं भाई अगली वीडियो में।